इस बैंक ने इसका अपना प्रॉफिट दिखाया 506 करोड़ का, वो था 26,500 करोड़, मतलब साढ़े छः हज़ार करोड़ का एक कैश फ्लो 3,000 करोड़ रुपया मिलेगा इस क्वार्टर में। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आएगा 4,000 करोड़ का। DHFL का रिकवरी एक बहुत बड़ा रिजल्ट आने वाला है। एक PNB का शेयर प्राइस बढ़कर हंड्रेड रुपीज़ भी हो सकता है। नमस्कार दोस्तों, मैं राजेश कुमार आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Adpro Tech में। दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से YouTube पे बहुत सारे वीडियो आ चुके हैं PNB के ऊपर और लोग बता रहे हैं कि PNB में एक बहुत बड़ा मूव आने वाला है, multibagger स्टॉक बनने वाला है। तो दोस्तों, जितनी भी वीडियो हैं इसमें मोस्टली वीडियो में वो बता रहे हैं चार्ट को देख के बता रहे हैं, वो टेक्निकल एनालिसिस करके बता रहे हैं, चार्ट को देख के बता रहे हैं कि इसमें एक बड़ा मूव आने वाला है। लेकिन अगर आप चार्ट को देख करके ट्रेडिंग करते हैं, चार्ट को देख करके अगर PNB में पैसे लगाएंगे तो आप फंस सकते हैं, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जो बड़े इन्वेस्टर होते हैं, बड़े ट्रेडर्स होते हैं, वो किसी शेयर में बहुत सारे पैसे डालते हैं तो उसके कारण भी चार्ट में एक अच्छा मूव दिखने लगता है और एक पॉजिटिव ट्रिगर की तरह दिखता है। आप जरा सोचिए, अगर उनको फॉलो करके अगर आप उस शेयर में पैसा लगाते हैं, फिर क्या होगा जब वो बड़े इन्वेस्टर अपने पैसा निकालना शुरू कर दें, अपना प्रॉफिट बुक करना स्टार्ट कर दें, तो ऐसे समय में आप फंस सकते हैं और आपको शायद उस शेयर से बाहर निकलने का मौका ना मिले। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल्स हैं जिसमें कि बड़े इन्वेस्टर ने बहुत सारे पैसे डाले और उसमें अपर सर्किट लगता गया और जब उन्होंने प्रॉफिट बुक किया तो उसके बाद वो लोअर सर्किट लगता गया और लोगों को कोई बायर नहीं मिला और शेयर से बाहर निकलने का मौका नहीं मिला। अगर आपको लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो आपको से किसी भी कंपनी का शेयर में पैसे लगाने से पहले उसके फंडामेंटल को देखना होगा कि उसके फंडामेंटल में क्या कोई पॉजिटिव ट्रिगर है। अगर आपको लॉन्ग टर्म में इन्वेस्टमेंट करना है तो फंडामेंटल ट्रिगर को देखना ज़रूरी है, उसके न्यूज़ को समझना ज़रूरी है। तो आज मैं ऐसे ही एक फंडामेंटल ट्रिगर बताने वाला हूँ PNB bank के बारे में कि आखिर PNB bank को क्यों कहा जा रहा है कि बहुत कम समय में ये आपके पैसे को डबल कर सकता है, ट्रिपल कर सकता है। जी हाँ, आपने सही सुना, ये पैसे डबल और ट्रिपल होने वाला स्टॉक अभी बन गया है PNB, लेकिन क्यों, इसके पीछे फंडामेंटल ट्रिगर क्या है? तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ फंडामेंटल ट्रिगर पूरे नंबर्स के साथ, पूरे डेटा के साथ। तो आप इस वीडियो को ध्यान से पूरा देखिएगा और हाँ, अगर सब चैनल को Subscribe करना ना करना आपकी मर्जी है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए या, या डिसलाइक कीजिए, ये भी आपकी मर्जी है। मैं आपसे सिर्फ इतना रिक्वेस्ट करूंगा, मैं आपसे सिर्फ इतना प्रार्थना करूंगा कि आप मेरे इस वीडियो के नीचे आप कमेंट में कुछ ना कुछ ज़रूर लिखिए, छोटा सा ही एक कमेंट ज़रूर लिखिए आप।
दोस्तों, जैसा कि आप जानते होंगे कि Punjab National Bank, Oriental Bank of Commerce, United Bank of India का मर्जर लास्ट ईयर हो चुका है। और इस मर्जर के पीछे कारण था, आइडिया था कि इसे एक नेक्स्ट जनरेशन बैंक बनाने का, और दिसंबर 2020 में इसका आईटी इंटीग्रेशन हो चुका है। और फर्स्ट अप्रैल 2021 से ये एक पूरी तरह से सिंगल एंटिटी की तरह एक सिंगल प्लेटफॉर्म पे काम करना स्टार्ट कर दिया है। इसका जो दूसरे बैंकों का जो मर्जर हुआ PNB में, तो उसके बाद इसका फर्स्ट अप्रैल 2021 से IFC code, MICR code सब कुछ अब चेंज हो चुका है और एक सिंगल एंटिटी की तरह काम कर रहा है। और अब ये पूरा रेडी है टेक ऑफ के लिए। Punjab National Bank एक इंडियन गवर्नमेंट बैंक है और इसका हेडक्वार्टर्स दिल्ली में है। इसका फाउंडिंग हुआ था 1894 में, मतलब मोर देन 100 ईयर्स पहले की बैंक है ये। अब मर्जर के बाद एक second largest Indian government bank बन चुकी है। अब इसके पास मोर देन 180 मिलियंस कस्टमर्स हैं, मोर देन 10,000 ब्रांचेज है, मोर देन 13,000 एटीएम्स है। और अब अप्रैल 2021 के बाद जब सिंगल एंटिटी बन चुकी है तो अब इसका मेन फोकस है डिजिटल बैंकिंग पे। तो अगर आपका न्यू अकाउंट खोलना है तो अभी वो डिजिटली अकाउंट खुलेगा, डिजिटली केवाईसी होगा। अगर कोई पर्सनल लोन लेना है तो उसका प्री अप्रूवल भी डिजिटली होगा, मुद्रा लोन अप टू 50,000 के लिए डिजिटली होगा। तो इस तरह सब इनका फोकस सब डिजिटल बैंकिंग पे है। मॉर्गन स्टैनली रिसेंटली इसका जो रेटिंग है वो अंडर वेट से इक्वल वेट किया है, इसको अपग्रेड किया है क्योंकि इसका वैल्यूएशन है चीप। और फरवरी में इन्होंने जो रिजल्ट पोस्ट किया है उस समय ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि 440 करोड़ का लॉस होगा, लेकिन इस बैंक ने इसका अपना प्रॉफिट दिखाया 506 करोड़ का। तो कहाँ 440 करोड़ का लॉस एस्टिमेट किया जा रहा था, लेकिन वहाँ पे उन्होंने 506 करोड़ का प्रॉफिट दिखाया है। और इसका जो एनपीए है लास्ट क्वार्टर में वो था 26,500 करोड़ का, और अभी ऐसा एस्टिमेट किया जा रहा है, अभी अनुमान लगाया जा रहा है कि इसका एनपीए घट कर 22,000 करोड़ का हो जाएगा, मतलब साढ़े छः हज़ार करोड़ सुधर जाएगा। इसका मतलब समझते हैं आप, साढ़े छः हज़ार करोड़ एनपीए कम हो जाएगा, मतलब साढ़े छः हज़ार करोड़ का एक कैश फ्लो बैंक में आएगी। तो एक बहुत बड़ी बात है। PNB को भूषण पावर रेजोल्यूशन से भी 3,000 करोड़ रुपया मिलेगा इस क्वार्टर में। और भी बहुत सारे एनपीए में सुधार हुआ है इस क्वार्टर में, जिसका फ़ायदा मिलेगा इसका प्रॉफिट इंक्रीज होने में, इसका प्रॉफिट इंक्रीज होगा इस क्वार्टर में। और आपको बता दूं कि इसका जो एनपीए है वो 4% से घटकर 3.25% होने का चांस है इस क्वार्टर में। और इसका जो प्रॉफिट आएगा वो एस्टिमेट के हिसाब से देखा जाए तो 4000 करोड़ का इसका प्रॉफिट आएगा, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आएगा 4000 करोड़ का, इतना होना चाहिए। और नेक्स्ट क्वार्टर यानी Q one F Y twenty two में डी एच एफ एल का रिकवरी भी आना चाहिए, जैसा कि R B I already cleared in P L resolution. इसका लोन बुक एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि वो इंक्रीज होकर 7.5 करोड़ का होना चाहिए।
क्यू फोर में profit after tax four thousand crore का होना चाहिए। Forecast of C A G R growth seven point eight percent का होना चाहिए एफ वाई ट्वेंटी थ्री में। और अब इनका फोकस है डिजिटल फर्स्ट अप्रोच पर। जैसा कि मैं पहले बता चुका हूँ कि अब सब कुछ डिजिटली करने वाले हैं। आपका आपको अकाउंट खोलना है, के वाई सी के वाई सी करना है, सभी डिजिटली होगा, या लोन अप्रूवल है वो डिजिटली होगा। तो एक बार ये भी एक पॉजिटिव न्यूज़ है। और रिसेंटली इसमें एफ आई ए का बहुत बाइंग हो रही है। रिसेंटली अगर आप देखेंगे तो बहुत एफ आई ए ने बहुत बाइंग की है इसमें और बाइंग कर रहे हैं अभी। और इसका अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे, अगर इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो आप देखेंगे कि ओनली नाइन परसेंट, ओनली नाइन परसेंट इसका शेयर जो है आम पब्लिक के पास है। बाकी शेयर या तो प्रमोटर्स के पास है या एफ आई ए के पास है या बड़े बड़े इन्वेस्टर के पास है। तो ये भी एक बहुत बड़ा न्यूज़ है क्योंकि रिटेलर के पास सिर्फ नाइन परसेंट शेयर्स हैं। सो क्यू फोर का जो रिजल्ट आने वाला है एक बहुत बड़ा रिजल्ट आने वाला है। एक और हो सकता है कि आपके एक साल में ये PNB का शेयर प्राइस बढ़कर हंड्रेड रुपीज़ भी हो सकता है एक साल में, और क्योंकि इतने सारे पॉजिटिव न्यूज़ हैं। हाँ, लेकिन अभी जो कोविड का सिचुएशन है, अगर ऐसे समय में अगर हम और आप अगर प्रिकॉशन नहीं लेते हैं और अगर सरकार को इस पर लॉकडाउन लगाना पड़ता है, अगर नया लॉकडाउन आता है तो ये शेयर मार्केट के लिए नेगेटिव होगा, तो PNB bank के लिए भी नेगेटिव होगा, तो वो एक नेगेटिव पॉइंट हो सकता है। और मर्जर के बाद PNB से रिलेटेड आपके अगर कोई सवाल है, अगर कोई कि कैसे काम करेगा, क्रेडिट कार्ड कैसे काम करेगा, तो अगर कोई भी सवाल है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया हूँ, वहाँ से आप PNB का जो FAQ है आप वहाँ देख सकते हैं, वहाँ से आपको आंसर मिल जाएगा अगर बैंकिंग से रिलेटेड कोई आपका क्वेश्चन है तो। तो ये था मेरा एनालिसिस। आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ प्लीज़ आप कमेंट में एक छोटा सा ही सही लेकिन एक कमेंट ज़रूर लिखिए। Thank you, जय हिंद।